Hey guys, welcome to Success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, एक अमेजिंग अपॉर्चुनिटी रिलीज़ की गई है परमानेंट सरकारी नौकरी के लिए। ज़बरदस्त वैकेंसीज आ चुकी है Allahabad University की तरफ से। नॉन टीचिंग की पोस्ट पर टोटल 343 पोस्ट पर बंपर भर्ती निकाली गई है, जो कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो आप बिल्कुल एलिजिबल हैं। सबसे बड़ी बात कि यहाँ पर Group C की पोस्ट पर बम्पर वैकेंसीज निकाली गई है। ये जो ग्रुप ए और ग्रुप बी दिखाई दे रही है तो नाम मात्र की कुछ पोस्टें निकाली गई है। सबसे ज़्यादा जो पोस्ट है वो Group C की वैकेंसीज है और Group C में अप्लाई करने के लिए ITI Technician की बहुत अच्छी खासी वैकेंसी रिलीज़ की गई है। तो मौका मत छोड़ना, बहुत अच्छी खासी डिपार्टमेंट है ये, सरकारी नौकरी टोटली मिलेगी। और इस तरह का डिपार्टमेंट में पता है कंपटीशन बहुत कम होता है। आप आरआरबी एलपी टेक्नीशियन की अप्लाई करोगे जो एक बहुत बड़े भीड़ का सामना करने को मौका मिलेगा। बड़ी इस तरह की जो रिक्रूटमेंट आती है, सीएसआईआर की हो गया, आईसीएमआर की हो गया, या फिर किसी भी यूनिवर्सिटी एनआईटी से हो गया, तो उसमें कंपटीशन बहुत लो होता है और बहुत अच्छी खासी जॉब प्रोवाइड की जाती है ये सब रिक्रूटमेंट में अगर आप अप्लाई करते हैं तो। तो चलिए डिटेल नोटिफिकेशन वाइज डिस्कस करते हैं कौन कौन से कैंडिडेट एलिजिबल है, एलिजिबिलिटी कंडीशन, सिलेक्शन प्रोसेस और एप्लीकेशन प्रोसेस आपकी क्या होगी। स्टार्ट करते हैं वीडियोस को। आगे बढ़ने से पहले चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि इसी तरह latest government and private jobs की इन्फॉर्मेशन आपको सदा मिलते रहें। देखिए गाइस, यहाँ पर मैंने आपको बताया कि अलग अलग पोस्ट पर वैकेंसी है, group C, group B and group A. सबसे पहले डिस्कस करते हैं हम Group C की पोस्ट पर, जो नॉन टीचिंग की पोस्ट है और सबसे ज़्यादा वैकेंसी इसी में निकाली गई है। 300 से भी ज़्यादा वैकेंसी सिर्फ Group C की रिक्रूटमेंट है और यही पोस्ट है जो ITI स्टूडेंट के लिए मज़ेदार बनाती है। इसकी ऑनलाइन फॉर्म जिसकी लास्ट डेट है अप्लाई करने की 1 अप्रैल 2024 तक, और बहुत अच्छा खासा टाइम मिला है आपको फॉर्म अप्लाई करने के लिए। एप्लीकेशन फ़ी अगर आप देखना चाहें तो एप्लीकेशन भी किसी भी यूनिवर्सिटी में ज़्यादा होता है, तो यहाँ पर जितने भी जनरल EWS OBC candidate हैं, एप्लीकेशन फ़ी आपका लगेगा टोटल सोलह सौ रुपये, पंद्रह सौ प्लस सौ रुपये application charge. S T S C candidate को आठ सौ रुपये लगेगा, कोई पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हैं तो उनको सौ रुपये लगेगा। और ये आपकी सारी पोस्ट डिटेल्स है। टोटल पोस्ट अगर आप देखा जाए तो यहीं पर तरह तरह की पोस्ट रिलीज़ की गई है। चलिए पे लेवल के अनुसार यहाँ पर मैं पोस्ट भी आपको बताऊंगा और कैटेगरी वाइज अगर आप पोस्ट यहाँ पे देखना चाहते हैं तो ये भी आपको देखने का मौका मिल सकता है। डिस्कस करते हैं, सबसे पहला पोस्ट है एनिमल अटेंडेंट की, उसके बाद है असिस्टेंट ड्राफ्टमैन की, ये भी कैटेगरी वाइज सिर्फ मैं पोस्ट बता रहा हूँ। डार्क रूम असिस्टेंट की जो कि फोटोग्राफी है, डेटा एंट्री ऑपरेटर, ड्राफ्टमैन की वैकेंसी, ड्राफ्टमैन कम इंस्ट्रक्टर, ड्राइवर की है, फील्ड असिस्टेंट की है। उसके बाद एक आपका है ग्राउंडमैन जो कि वाटरमैन बोलते हैं। उसके बाद है हेम्ब्रम अटेंडेंट की वैकेंसीज है। Then आपको मिल जाएगी हिंदी टाइपिस्ट की, जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की, laboratory assistant, library assistant, laboratory attendant, library attendant. उसके बाद है आपकी मार्क्समैन की। Then आपको मिल जाएगी यहाँ पर एमटीएस की रिक्रूटमेंट है। उसके बाद nursing officer, semi professional assistant. Then आपको मिलेगी यहाँ पर सर्वेयर जो ड्राफ्टमैन की वैकेंसीज है, work agent, x ray technician, wireman और मैकेनिक। यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखें, जितने भी एमटीएस की कैटेगरी आपने पढ़ी हो काफ़ी जगह आपको मिलेगी एमटीएस की वैकेंसीज में। तो सबसे ज़्यादा पोस्ट पर वैकेंसी निकाली गई है, ये रही आपकी एमटीएस मल्टीटास्किंग स्टाफ, यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसमें टोटल 141 पोस्ट पर रिक्रूटमेंट है। अगर कैटेगरी वाइज देखना चाहे तो देख सकते हैं। और इसी में कौन अप्लाई कर सकता है ट्रेड वाले, वो ध्यान से देखो। अगर आपकी ITI प्लम्बर ट्रेड में हुई है तो बेशक आप अप्लाई कर सकते हैं। देन आपका इलेक्ट्रिशियन, अगर आपने ITI इलेक्ट्रिशियन ट्रेड से कर रखी है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। पंप ऑपरेटर ITI वाले अप्लाई कर सकते हैं। कारपेंटर की वैकेंसी है जो एक ITI स्टूडेंट के लिए है। कुक की वैकेंसी है तो कुक टेंथ पास वालों के लिए है। किचन अटेंडेंट की वैकेंसी ये भी टेंथ पास वालों के लिए है। हेल्प डेस्क क्लर्क ये ट्वेल्थ पास वालों के लिए है। हाउस कीपर ये आपका टेंथ और ट्वेल्थ दोनों अप्लाई कर सकता है। तो मोस्टली ITI स्टूडेंट के लिए आपने जो पोस्ट आपने देखा तो यहाँ पर लगभग चार तरह की पोस्ट है, प्लम्बर, इलेक्ट्रिशियन, पंप ऑपरेटर और कारपेंटर। देन और भी ट्रेड है, जैसे कि एक है वायरमैन, एक मैकेनिक है, तो इसमें भी ITI के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। काफ़ी सारे जो अटेंडेंट की पोस्ट है उसमें लेबोरेटरी अटेंडेंट हो गया, बहुत सारे ऐसे पोस्ट हैं जहां पर ITI के स्टूडेंट बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। और पोस्ट वाइज क्वालिफिकेशंस, तो सारा पोस्ट वाइज क्वालिफिकेशंस यहां पे नजर आएगा। किसी के लिए डिग्री है, Diploma सर्टिफिकेशन मांगा गया है ड्राफ्टमैन वालों के लिए। काफ़ी सारे डार्क रूम है, यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। जैसे कि मैंने बताया था कि ITI बहुत सारे ट्रेड में एलिजिबल होंगे, तो यहाँ पर ड्राफ्टमैन की वैकेंसी, तो Diploma ड्राफ्टमैन या फिर आपने ITI ड्राफ्टमैन सिविल में कर रखी है तो अप्लाई कर सकते हैं, बट यहाँ पे एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है। ड्राफ्टमैन कम इंस्ट्रक्टर, यहाँ पर भी Diploma के कैंडिडेट एलिजिबल हैं। ड्राइवर की वैकेंसी तो ओनली टेंथ पास के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, बट एक्सपीरियंस। एक गाइज है आपका देख सकते हैं मार्क्समैन, मार्क्समैन भी ITI के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। और एक रिक्रूटमेंट है आपका वन ईयर की, उसके बाद एक्सटेंड करके एक साल इस तरह होता है। जो सारी वैकेंसीज है एमटीएस की, इसी की पोस्ट में बात कर रहा हूँ। जो भी कैंडिडेट एमटीएस किए हुए एमटीएस के लिए अप्लाई करोगे, एक सौ चालीस इकचालीस पोस्ट है, सबसे ज़्यादा वैकेंसी है। इसेंशियल क्वालिफिकेशंस आपने टेंथ पास कर रखी है या फिर आपके पास ITI की डिग्री होनी चाहिए। अदरवाइज आपने अपने अपने ट्रेड से अप्लाई कर रहे हैं, जैसे कि आपका प्लम्बर है तो एज 18 से 35 साल होगी, रिलैक्सेशन तो आपको मिलेगी ही मिलेगी। और experience of working per year in specific area and relaxation of age government of India service, यानी कि experience of working per year होनी चाहिए, यानी कि अपने अपने हिसाब से आपके पास नॉर्मली एक्सपीरियंस ज़रूरी है। ये नहीं यहाँ पर कितना होना चाहिए। अगर आपने ITI कर रखी हो या फिर टेंथ पास कर रखी हो, सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। बट देख लो कि एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है भैया, सब में एक्सपीरियंस यहाँ पर इलेक्ट्रिशियन वाले एलिजिबल हैं तो यहाँ पर भी आपके पास एक्सपीरियंस मांगी गई है। ओके, तो ये चीज़, ये सच्चाई है। अप्लाई तो आप कर सकते हैं बट आपके पास एक्सपीरियंस यहाँ पर मांगी गई है। तो जितने भी कैंडिडेट आपने देखा होगा सारी वैकेंसीज में ऑलमोस्ट कहीं ना कहीं आपको एक्सपीरियंस मिलेगी। बहुत सारी पोस्ट है, कुक की वैकेंसीज है, इसमें भी ITI के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। देख सकते हैं इंटरमीडिएट या फिर ITI के कैंडिडेट, बट एक्सपीरियंस चाहिए। किचन अटेंडेंट, यहाँ पर भी ITI के कैंडिडेट एलिजिबल है। उसके बाद आपको मिल जाएगी अलग अलग पोस्ट में हेल्प डेस्क की रिक्रूटमेंट या फिर हाउस कीपर की, तो इसमें आपको टेंथ पास वगैरह की क्वालिफिकेशंस मांगी जाती है। एंड आपको एक वायरमैन जो पहले मैंने बताया था कि ITI के कैंडिडेट बेशक अप्लाई कर सकता है। और यहाँ पर देखिए कोई भी आपकी एक्सपीरियंस की बात नहीं की गई है, आपके पास एक्सपीरियंस है तो that's good, नहीं तो आप बिल्कुल फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं। Okay, diploma x ray technician, work agent की रिक्रूटमेंट है, ITI इलेक्ट्रिशियन के ट्रेड अप्लाई कर सकते हैं। तो बहुत सारी आपके पास पोस्टें हैं, ये सारी पोस्ट को रीड करनी है। एक मैकेनिक की पोस्ट है, इसमें भी ITI pass out candidate apply कर सकते हैं। तो बहुत अलग अलग तरह की पोस्टें यहाँ पर निकाली गई है। ITI लेवल की पोस्ट है, Diploma लेवल की पोस्ट है एंड डिग्री डिग्री लेवल की जो ग्रुप बी की और ग्रुप ए की रिक्रूटमेंट है वो दोनों वैकेंसीज निकाली गई है। उसकी भी नोटिफिकेशन मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जितने भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हैं जाओ जाकर अप्लाई कर सकते हैं। सबकी selection written exams and interviews के बेस पे होगी। आपके मन में कोई एक्स्ट्रा डाउट है आप कमेंट कर सकते हैं। अलग अलग तरह की पोस्टें निकाली गई है, जिस भी पोस्ट में आप एलिजिबल हैं उसी के पोस्ट के अकॉर्डिंग आपको एप्लीकेशन फ़ी पेमेंट करना है। तो ध्यान से कि आपको जो पोस्ट सबसे पहले देख लें कि आपका कैटेगरी में आपकी पोस्ट अवेलेबल है कि नहीं है। जिस भी पोस्ट में अप्लाई कर रहे हैं उसी के अकॉर्डिंग अप्लाई करें, क्योंकि एप्लीकेशन फ़ी ज़्यादा है आपका, कहीं वेस्ट ना हो जाए। और सारी नोटिफिकेशन की लिंक, अप्लाई करने की लिंक सब कुछ डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। कुछ एक्स्ट्रा मन में डाउट है कि सिलेबस को लेकर किस प्रकार की ये जॉब है तो आप कमेंट कर सकते हैं, आपकी टोटली हेल्प एंड रिप्लाई की जाएगी। अगर आप एलिजिबल हैं तो मौका मत छोड़ना, बहुत अच्छी खासी जॉब्स अपॉर्चुनिटी होगी ये। ओके, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।